क्या आप लोग भी जवान दिखना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि आप पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत हो जाए? लेकिन तरह तरह की चीज़ें खरीदनी पड़ती है तरह तरह के एक्सरसाइजेज आपको करने पड़ते हैं। तो आज हम आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताएँगे जिसे खाकर आप अपने उम्र से थोड़े कम लग सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि ये सिर्फ़ लेडीज़ के बारे में बताया जा रहा है, इसे कोई भी खा सकता है। लेकिन इसे खाने के लिए आपको अपनी जेब थोड़ी सी ढीली करनी होगी, आपके बैंक बैलेंस पर थोड़ा असर पड़ सकता है। महँगे घर, महँगी गाड़ी के बारे में तो आप सभी ने पढ़ा होगा और सुना भी होगा। महँगी चीजें भी आप खरीदते हैं, लोग अपनी जमा पूंजी लगाकर लोन लेकर गाड़ी खरीदते हैं। लेकिन आज हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताएँगे जो बेसिकली एक खाने की चीज है, लेकिन जिसे खरीदने के लिए आपको अपनी सेविंग तक लगानी पड़ सकती है। बात कर रहे हैं चावलों की। जी हाँ, हैरानी कर देने वाली बात तो जरूर है कि एक चावल जो क्या हमारी पूरी जमा पूंजी लगा सकते हैं या फिर हमारे बैंक बैलेंस को हिला सकते हैं, तो ये बात सच भी है। चावल के पाँच किलो के पैकेट को अगर आपको खरीदना हो तो आप जितनी कीमत चुकाएँगे उतने में तो आप महीने भर का राशन भी खरीद सकते हैं। आज हम बात कर रहे हैं दुनिया के सबसे महँगे चावल हसावी राइस की, जिसे रेड राइस भी कहा जाता है। और रेड राइस इसे इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये लाल रंग के होते हैं। खास बात यह है कि महँगा होने के बावजूद लोग इसे खाते हैं क्योंकि इसकी गुणकारी तत्व लोगों को अपनी तरफ और भी ज्यादा आकर्षित करती है, अपनी तरफ और भी ज्यादा खींचती है। अब तक आपने सुना होगा कि बासमती चावल सबसे ज्यादा स्वादिष्ट है, खुशबूदार है और महँगे चावलों में से एक है। लेकिन आज हम आपको दुनिया के सबसे खास चावलों के बारे में बताएँगे जिसे खाने के लिए आपका अमीर होना जरूरी है। दरअसल ये दुनिया का सबसे महँगा चावल है। इस खास चावल को हसावी राइस कहते हैं। इस चावल को खास तापमान में ही उगाया जा सकता है। इसे उगाने के लिए 48 डिग्री सेल्सियस तक की गर्मी होनी चाहिए। और इतना ही नहीं, फसल तैयार होने पर इसकी जड़ें पानी में हमेशा डूबी रहती है और इसकी पैदावार सऊदी अरेबिया में होती है। इस हसावी राइस को उगाना आसान बिल्कुल भी नहीं होता है। देखिए, अगर ये महँगे चावल रखे गए हैं तो इसका जो प्रोसेस होता होगा वो भी काफी ज्यादा कठिन होता होगा, तभी तो इन चावलों को इतना ज्यादा महँगा रखा गया है। तो आपको बता दें कि इसे उगाना, जैसे कि मैं कह रही थी कि बिल्कुल भी आसान नहीं है। इस चावल के पैदावार में तापमान का खास रोल है। इसे सऊदी अरब के एक खास हिस्से में ही उपजाया जाता है। और इतना ही नहीं, रेगिस्तानी इलाके होने के बावजूद वहां सिंचाई की खास व्यवस्था भी की जाती है। इस फसल को उपजाने में काफी श्रम और देखभाल की जरूरत पड़ती है। यानी कि जैसे आप एक छोटे से पौधे की देखभाल करते हैं उसे एक पेड़ बनाने के लिए, तो उसी तरह आपको काफी ज्यादा मेहनत और देखभाल इसकी करनी पड़ती है। इसकी रोपाई भीषण गर्मी के जून जुलाई में होती है और नवंबर और दिसंबर की मैं बात करूं तो इसकी फसल काटी भी जाती है। इस चावल का रंग जैसा कि पहले भी आपको बताया था कि इस चावल के रंग की अगर बात की जाए तो ये गाढ़ा लाल होता है और इसी वजह से इसे रेड राइस भी कहा जाता है। इस चावल को अरब के लोग खास तौर पर खूब पसंद करते हैं। हसावी चावल की कीमत 50 से 70 सऊदी रियाल प्रति किलो के हिसाब से होती है। हालांकि कीमत पैदावार पर भी निर्भर करती है। कई बार ये कीमत 80 से 100 रुपए सऊदी रियाल तक भी पहुंच जाती है। चलिए, अगर किसी को समझ नहीं आया हो कि असल में कीमत क्या है, क्योंकि इंडियंस के लिए भारतीय करेंसी जानना काफी ज्यादा जरूरी हो जाता है, तो अगर आप इसे अब चेंज करने में या गूगल में देखने के लिए ना लग जाए तो आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि अगर भारतीय करेंसी की मैं यहाँ पर बात करूँ तो इसकी कीमत ग्यारह सौ रुपए से लेकर पंद्रह सौ रुपए प्रति किलो तक बिकते हैं। है ना हैरानी कर देने वाली बात? यानी कि इस चावल के एक किलो को खरीदने के भाव में औसत भारतीय परिवार एक महीने का राशन आसानी से खरीद सकते हैं। हालांकि इस चावल के गुणों के कारण लोग महंगा होने के बावजूद भी इसे खाते हैं। हसावी चावल में फेनोलिक और फ्लेवोनॉइड कंटेंट होता है। इस चावल में विटामिन और जिंक होने के साथ साथ एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं और कहा भी जाता है कि इसे खाने वाले लोग फिट और लंबी उम्र तक जी भी जाते हैं। इस चावल को खाने से लोग अधिक दिनों तक जवान भी रहते हैं। अरब प्रांत में इस चावल की डिमांड ज्यादा भी रहती है। हालांकि देखिए, इंडिया में लोग इसे ज्यादातर यूज करते हैं या फिर नहीं, ये तो हमें इतना फिलहाल नहीं पता है, लेकिन हाँ वो लोग इसे जरूर यूज करते होंगे जो काफी ज्यादा अमीर है, जिसके पास बैंक बैलेंस ज्यादा है। और हम जैसे लोग, यानी कि जो एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, इतने में तो उनके घर के एक या दो महीने का, चलिए ज्यादा नहीं, एटलीस्ट डेढ़ महीने का राशन तो उनका जरूर आता होगा। और आज हमने देखिए आपको बताया रेड राइस के बारे में, बासमती राइस से उसकी कंपैरिजन भी हमने किया, रेड राइस क्यों कहा जाता है, तमाम जानकारियां आपको दी गई थी। और ऐसे ही दिलचस्प जानकारियों के लिए आप बने रहिए Nationspeaks के साथ, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा।